नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात करेंगे राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती के बारे में। तो वीडियो शुरू करें उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और इसके साथ ही बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए हम चलते हैं हाईकोर्ट की साइट पे। तो बहुत सारे अभ्यर्थी तो ये मानने तक को तैयार नहीं है कि राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती पे रीट लग गई है, तो मैं उनको दिखा देता हूँ। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं हाईकोर्ट की ऑफिशियल साइट है। आपको यहाँ पे तीन डॉट दिखाई दे रहे हैं, क्लिक करना है, केस स्टेटस पे जाना है। हमारा केस है जयपुर बेंच के अंदर, तो जयपुर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हमारे पास केस के नंबर हैं और केस का ईयर है, तो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेने, केस नंबर लिख लेना है। तो यहाँ पे एक सौ चौवन और चौवन ये केस के नंबर हैं और यहाँ पे ईयर लगा देनी है 2018। सर्च पे क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद ये यहाँ पे आप देख सकते हैं सत्ताईस सात दो हज़ार अठारह डेट ऑफ लिसनिंग है इसकी, और मुकेश जाट सन ऑफ श्री मोतीराम जाट ने इस पर याचिका लगाई है और इनके जो एडवोकेट हैं वो आप देख सकते हैं सुमन शर्मा इनकी एडवोकेट है। तो आपको यकीन हो गया होगा कि राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती पे जो रीट है वो लग चुकी है। और इसके साथ ही आप जो केस की लिस्ट आज सुनवाई हुई उनकी भी देख सकते हैं। तो यहाँ से आपको केस लिस्ट पे क्लिक करना है और जयपुर पे क्लिक करना है। करने के बाद आपको केस लिस्ट यहाँ पे देख सकते हैं सत्ताईस सात दो हज़ार अठारह। यहाँ पे जो केस का टाइप है वो सप्लीमेंट्री पे सिलेक्ट करना है। यहाँ पे आपको पता होगा कोर्ट नंबर आठ के अंदर ये सुनवाई हुई, तो हम कोर्ट नंबर आठ सेलेक्ट करते हैं और इसके बाद जो जज का नेम है वो सिलेक्ट कर लेते हैं यहाँ पे। और अगर आपको जज का नाम नहीं पता तो भी कोई सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। वैसे जज हैं इसके वी एस सिराधना, तो हम डायरेक्ट वैसे ही सर्च कर लेते हैं। इसके पीडीएफ पे क्लिक करते हैं और डाउनलोड केस लिस्ट पे डाउनलोड पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये लिस्ट आपके सामने डाउनलोड हो चुकी है, जो कि जो जयपुर बेंच की है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सप्लीमेंट्री केस लिस्ट है ये सत्ताईस सात दो हज़ार अठारह, कोर्ट नंबर आठ, जस्टिस वी एस वीरेंद्र सिंह सिराधना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सौ तेरह नंबर पे जो राजस्थान पुलिस कांस्टेबल का पे रीट लगी है वो है मुकेश जाट सनोफ श्री मोतीराम जाट, और यहाँ पे सुमन शर्मा इनकी एडवोकेट है। तो आपको यकीन हो गया होगा कि इस पे जो याचिका है वो लग चुकी है। इसके बाद बात करते हैं कि आज इसका क्या फैसला हुआ। तो दोस्तों आज इसका कोई भी फैसला नहीं हो, हो पाया है, क्योंकि अब आगे की डेट दी जाएगी। इसमें आगे की डेट कब मिलती है तो आपको जानकारी हमारे चैनल पे मिल जाएगी। आज सिर्फ इसमें रिपोर्ट मांगी गई है कि वास्तव में ऐसा हुआ है जैसे ये पेपर लीक का प्रकरण या नहीं हुआ तो उस पर जो पुख्ता रिपोर्ट है वो मांगी गई है और रिपोर्ट पेश करने के बाद इसमें आगे की सुनवाई डेट दी जाएगी और उसी में इस राजस्थान पुलिस पर फैसला होगा। तो धन्यवाद। आगे की न्यूज़ जानने के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन ज़रूर कर लें ताकि आपको जब भी हम नई वीडियो डालें तो आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।